दोस्तों स्वागत है आपका प्यारे से चैनल Techby SP में। दोस्तों आज हम बात करेंगे PM Vishwakarma Yojana के तहत रजिस्ट्रेशन किस तरह से करना है, शुरू से लेकर के प्रिंट तक की पूरी जानकारी देंगे दोस्तों। और बहुत सारे भाई फॉर्म भरते वक्त ये गलती कर दे रहे हैं जिसके कारण उन लोगों को जो है इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। तो आप लोग बने रहिए वीडियो में, कौन सी गलती नहीं करनी है आप लोगों को सब कुछ मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, PM Vishwakarma Yojana से जितनी भी लाभ जानकारियाँ जितनी भी आएंगी सबसे पहले आपको देखने और सुनने को मिलेगा। तो आइए दोस्तों समय न गंवाते हुए चलते हैं सीधे अपने वीडियो की ओर। तो सबसे पहले देख लेते हैं किन किन भाइयों को जो है विश्वकर्मा योजना का लाभ मिलने वाला है। उसके बाद मैं बताता हूँ कि किस तरह से फॉर्म को फिलअप करना है और कौन सी गलती आप लोगों को नहीं करनी है जिसके कारण आप योजना से वंचित रह जाएंगे। तो सब कुछ पहले बेसिक जानकारी जान लेते हैं कि किन किन को फॉर्म को अप्लाई करना है। तो आइए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं पुश्तैनी कामगार जैसे कुम्हार हो गए, बढ़ई हो गए, लोहार हो गए, सुनार हो गए, दर्जी हो गए, नाई यानी बाल काटने वाले, राजमिस्त्री जो घर और जोड़ते हैं, धोबी, माली, नाव बनाने वाले और हथौड़ा बनाने वाले, अस्त्र बनाने वाले, मूर्तिकला यानी मूर्तियाँ बनाने वाले, जो गांव में डलिया बनाते हैं जैसे शादी ब्याह में जो डलिया होती है वो बनाने वाले, खिलौना बनाने वाले, जैसे कोई आप खिलौना बनाते हैं तो खिलौना बनाने वाले भी, मछली का जाल बनाने वाले भी इस योजना का लाभ ले सकते हैं। तो मैंने जितने लोगों का नाम बताया है, अगर इनमें से आप कोई भी काम करते हैं तो आप जो है PM Vishwakarma Yojana का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आपको सारी योजनाओं का लाभ मिलेगा। और मैं आप लोगों को बता देता हूं कि कौन-कौन सी योजनाओं योजना के अंतर्गत कौन-कौन सी लाभ मिलेगी। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं, आपको जो है मुफ्त प्रशिक्षण के आपकी ट्रेनिंग होगी, जो पहले चरण में आपकी ट्रेनिंग जो होगी सात से आठ दिन की होगी और प्रतिदिन आपके जो है पाँच सौ रुपये के हिसाब से आपको मिलेगा। यानी आपका ट्रेनिंग भी होगा और आपको पाँच सौ रुपये भत्ता भी मिलेगा। तो आप ट्रेनिंग भी करेंगे और आपको पाँच सौ रुपया भी मिलेगा। और उसके तहत आपको उसके बाद आपको जो है सरकार की तरफ से आपको पंद्रह हज़ार रुपया मिलेगा। आपको क्या देखिए, आप पंद्रह हज़ार अनुदान औजार टूल खरीदने के लिए, यानी आप अपने औजार और टूल को खरीदने के लिए आपको पंद्रह हज़ार फ्री मिलेगा। आपको कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, वो आपका ही रहेगा। और अगर आपके पास पहले से हथियार औजार हैं सब कुछ तो आप मत खरीदिए, अगर नहीं है तो अपनी कार्य को आगे बढ़ाने के लिए आप खरीद सकते हैं। और सबसे मोस्ट पॉइंट क्या है दोस्तों, एक लाख तक का आपको ऋण मिल जाएगा बिना बंधक के। आपको कोई बंधक बनवाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी गिरवी रखने की ज़रूरत नहीं है। आपको एक लाख का लोन आसानी से मिल जाएगा अगर आप PM Vishwakarma Yojana का रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं तो एक लाख आपको मिल जाएगा। उसका आपको जो है अट्ठारह महीने के बाद अट्ठारह महीने तक अगर आप जमा कर देते हैं उसको सिर्फ पाँच परसेंट पे, यानी एक लाख का अगर अट्ठारह महीने पे देंगे आप तो एक लाख साढ़े सात हज़ार रुपये आपको, यानी आपका साढ़े सात हज़ार रुपये बेसी जाएगा डेढ़ साल में एक लाख का। बस इतना ही पैसा आपका जाएगा, आपको बहुत ही आसानी से जो है ऋण आपको मिल जाएगा एक लाख का। अगर आप ऋण को चुका करके एक लाख वाले की पंद्रह दिन की एक ट्रेनिंग लेते हैं, उस दौरान भी आपको जो है पाँच पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। ट्रेनिंग पंद्रह दिन की जब कंप्लीट कर लेते हैं तो अब आपको दो लाख रुपए तक आप सरकार देगी। दो लाख रुपए जो देगी आपको ढाई ढाई साल के लिए, यानी तीस महीने के लिए सरकार आपको जो है दो लाख रुपए प्रदान करेगी अगर इस, इस लोन को जब आप चुका लेंगे। तो दोस्तों ये है इम्पोर्टेंट लाभ। आप लोग सभी लोग जो है जो भी भाई ये सब काम करते हैं वो लोग इसका रजिस्ट्रेशन अवश्य करवा लें, और भी लाभ आने वाले हैं इसके अंतर्गत। तो किस तरह से ऑनलाइन करवाना है दोस्तों ये भी मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता देता हूँ। बाकी जो है ऑनलाइन किस तरह से कब करना है वो सब अलग वीडियो में लेकर आऊँगा। तो इस वीडियो में बस इतना बताऊँगा कि आप लोगों को ऑनलाइन करवाने के लिए अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर पे जाना है, वहाँ पर अपना आधार कार्ड और एक राशन कार्ड ले लीजिएगा। आधार कार्ड और राशन कार्ड लेकर के चले जाइएगा। वहाँ पर जा कर के आप कहिएगा कि मेरा PM Vishwakarma Yojana का फॉर्म भर दे, तो लोग आपका फॉर्म भरेंगे। जैसे ही आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा तो आपके ग्राम प्रधान के पास वो आपका बायोडाटा जाएगा। ऑनलाइन ही जाएगा या नहीं कि ऑफलाइन जाएगा। तो ग्राम प्रधान के पास आपका बायोडाटा जाएगा, तो ग्राम प्रधान जो है आपको वेरीफाई करेंगे क्या कि यह व्यक्ति जो है वाकई में काम करते हैं या नहीं करते हैं। तो ग्राम प्रधान जो है आपका डाटा को जो है वेरीफाई कर देंगे जब, तब आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों किस तरह से फॉर्म को पूरा फिलअप करना है शुरू से लेकर के प्रिंट तक का मैं वीडियो अभी आज शाम तक आप लोगों को दे दूंगा। बाकी आप लोगों को बस इतना जानकारी से मैं दिया हूं कि इतने लोग फॉर्म को भर सकते हैं और ये, ये लाभ है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों अगले वीडियो में बताऊंगा कि कौन सी गलती आपको नहीं करनी है जिसके कारण से आपका लाभ ना मिल पाएगा। धन्यवाद।